यहाँ पे जैसा कि देख पा रहे हैं हमारे मोबाइल फ़ोन में फाइव जी अच्छे से चल रहा है airtel का, जैसा कि आप लाइव प्रूफ के साथ देख सकते हैं। करने के बाद ये सारा कुछ एक्टिवेट हो गया जैसा कि आप देख पा रहे हैं।
दोस्तों airtel के नंबर पे हम five G unlimited free data को कैसे एक्टिवेट करें, बहुत सारे लोगों के साथ समस्या हो रही है कि कुछ दिन चल रहा है फिर नहीं चल रहा है, रुक जा रहा है, या फिर कुछ लोग तो मोबाइल में एक्टिवेट ही नहीं कर पा रहे हैं क्योंकि उनको प्रोसेस नहीं पता है, टर्म एंड कंडीशन नहीं पता, स्टेप नहीं पता है, जिसकी वजह से नहीं एक्टिवेट कर पा रहे हैं। इस वीडियो में मैं पहले ही लाइव दिखा दिया हूँ जैसा कि मेरे में चल रहा है, ऐसी ही सेटिंग बताऊँगा, जितना सारा स्टेप है जिसे फॉलो करेंगे तो आप में भी चलने लगेगा। airtel की तरफ से कुछ टर्म एंड कंडीशन है जिसे हम फॉलो करेंगे तभी हमारा airtel का unlimited five G data activate होगा, नहीं तो नहीं होगा। यहाँ पे जियो के कस्टमर अच्छे से एंजॉय कर रहे हैं क्योंकि वहाँ पे नॉर्मली दो से तीन स्टेप में एक्टिवेशन है और वह हो जा रहा है, लेकिन airtel का छः से सात स्टेप में है और यहाँ पे नया इनका टर्म एंड कंडीशन और नया अपडेट आने के बाद उन चीज़ों को फॉलो करना है तभी airtel में चलेगा। जियो में बहुत ही नॉर्मली सी सेटिंग है, जियो में चल रहा है। तो आइए आपको पूरा सेटिंग पूरा तरीका बताऊंगा। और दोस्तों एक बात आपको क्लियर करना चाहूँगा, बहुत सारे लोगों के मन में कन्फ्यूजन है कि यहाँ पे फ्री वाली अनलिमिटेड फाइव जी डेटा बंद कर दी गई है। बिल्कुल बंद नहीं की गई है दोस्तों, यह तब तक मिलेगी जब तक हर एक एरिया में फाइव जी नेटवर्क लॉन्च नहीं कर दिया जाएगा। यह कहना airtel का नहीं है, जियो का है, लेकिन airtel को फॉलो करना पड़ रहा है क्योंकि airtel उनके कंपटीटर हैं, ठीक है। तो ये लोग दोनों लोग सेवाएं हम लोग को देते रहेंगे आने वाले करीब छः सात महीने तक, अभी हमें मौका है, मिलेगा सेवा, तो तब तक के लिए एंजॉय किया जाए। और एक्टिवेट करने का ये पूरी प्रक्रिया आपको बताते हैं और अपडेट के साथ साथ सारी जानकारी दूंगा। थोड़ी सी भी वीडियो स्किप मत करिएगा, पूरा देखिएगा ताकि आपका अच्छे से इंटरनेट चलने लगे। आइए मैं लाइव स्क्रीन पे चलता हूँ। सात से आठ मिनट की वीडियो यदि आप इसे देख लेंगे, दूसरी वीडियो नहीं देखने की आवश्यकता पड़ेगी और आपका आसानी से इंटरनेट चलने लगेगा। तो चलिए लाइव स्क्रीन पे चल के पूरी प्रक्रिया सीखते हैं कैसे कैसे क्या करना है। तो हेलो एंड welcome दोस्तों, आप देख रहे हैं Android Junction यूट्यूब चैनल और मेरा नाम है रूपेश। दोस्तों आइए चलिए शुरू करते हैं आज के वीडियो। लाइव स्क्रीन पर चलते हैं और फिर सीख लेते हैं ना दोस्तों कैसे कैसे क्या करना है।
दोस्तों मैं लाइव स्क्रीन पर आ गया हूं जैसा कि आप लोग देख पा रहे होंगे। आइए मैं आपको बताता हूं ना कि किस तरीके से आप यहां पे अपने मोबाइल फ़ोन में airtel की फाइव जी सेवा को शुरू कर पाएंगे अनलिमिटेड वाला। आइए एक एक सेटिंग बताऊंगा जिसे आपको करना होगा और उसके बाद फिर आपका काम हो जाएगा। तो इसके लिए सबसे पहले देखिए कुछ टर्म एंड कंडीशन बेसिक वाला जो है मैं आपको बता देता हूँ। आपके पास दोस्तों फाइव जी मोबाइल फ़ोन होना अनिवार्य है। बहुत सारे लोग क्या कर रहे हैं कि फाइव जी मोबाइल पे सारा सेटिंग करके फिर फोर जी में डाल के चलाना चाह रहे हैं, तो उनके में बिल्कुल नहीं चलेगा। नंबर वन कंडीशन यह है कि आपके पास फाइव जी मोबाइल होना चाहिए। नंबर टू एक बात बता दूं कि आपके मन में एक कन्फ्यूजन है कि आपको फाइव जी सिम भी लेना पड़ेगा, बिल्कुल नहीं लेना पड़ेगा। फोर जी सिम से ही आपका ऑटोमेटिक वो फाइव जी में कन्वर्ट हो जाएगा। कैसे होगा अभी मैं बता दूंगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे एक बात और आती है कि आपके मोबाइल फ़ोन में कम से कम दो सौ उनतालीस का रिचार्ज होना चाहिए, या तो इससे ऊपर का होगा तो और अच्छी बात है, लेकिन मिनिमम दो सौ उनतालीस का रिचार्ज होना चाहिए ताकि फाइव जी सर्विस का आप लाभ ले सकें। इतना हो जाने के बाद आप फॉलो यदि करते हैं तो आपको फिर करना क्या है, अपने मोबाइल फ़ोन के setting में आ जाना है।
मोबाइल फ़ोन के सेटिंग में आने के बाद बहुत सारे ऑप्शन यहाँ पर शो हो जाएंगे, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। यहीं पर एक ऑप्शन शो हो जाएगा मोबाइल नेटवर्क के नाम से, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे क्लिक करेंगे आपको अपने airtel वाली सिम पर क्लिक कर देना है और airtel वाली सिम पे क्लिक जैसे करेंगे तो आपको करना क्या है, यहाँ पर एक ऑप्शन होगा प्रेफर्ड नेटवर्क टाइप का, इस पर क्लिक करिएगा और सबसे ऊपर एक ऑप्शन होगा five G, four G, three G, two G auto का, इस वाले ऑप्शन को टच कर लीजिएगा। जैसे टच कर लेंगे अब नीचे एक ऑप्शन और देखने को मिलेगा एक्सेस पॉइंट नेम का, इस पर क्लिक करिएगा और कोने पे तीन बिंदु होगा या तो यहाँ पर कहीं रीसेट लिखा होगा, बस उस पर क्लिक करके रीसेट करके और ओके कर दीजिएगा। इससे होगा क्या कि नई वाली ए पी एन सेटिंग रिसीव हो जाएगी ताकि फाइव जी आपका अच्छे से एक्सेस हो सके। आइए यहाँ से मैं बैक आ जाता हूँ, बस इतना यहाँ पे कर लेना है। और उसके बाद यहाँ पे सर्च बार में सर्च करिएगा। यहाँ पे एक बात दिखाना चाहूँगा, या तो मोबाइल नेटवर्क में ही जाइएगा, यहीं पर एक ऑप्शन होगा मोर सेटिंग का, इस पे जाइएगा। यहाँ पर एक ऑप्शन होगा स्मार्ट फाइव जी, इसको ज़रूर चालू कर लीजिएगा। यदि ये ऑप्शन है तो चालू कर लीजिएगा, नहीं है तो कोई बात नहीं है, ठीक है ना। अब इसके बाद आपको गूगल के प्ले स्टोर में आना है और यहाँ से सर्च करना है thanks. जैसे thanks लिख के सर्च करेंगे तो आपको यह एक ऐप दिखाई देगी, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। इस वाली ऐप को आपको डाउनलोड करके ओपन करना है। पहली बार डाउनलोड करके ओपन करेंगे तो आपसे आपका मोबाइल नंबर मांगेगा और मोबाइल नंबर जैसे आप भर देंगे और उस पर एक ओ टी पी आएगी, ओ टी पी डाल देंगे तो आप इस ऐप में लॉगिन हो जाएंगे। जब आप इस ऐप में लॉगिन हो जाएंगे तो आपको क्या करना है, आइए बताते हैं। देखिए पहली बार जैसे ही आप मोबाइल नंबर डालेंगे उसके बाद ओ टी पी आएगी, ओ टी पी भरेंगे तो आप लॉगिन हो जाएंगे, ऐसा पेज आएगा। और जब ऐसा पेज आएगा यानी आप लॉगिन हो गए तो आपकी सिम कार्ड ना ऑटोमेटिक फाइव जी में कन्वर्ट हो जाएगी और यहाँ पे कुछ इस तरह से फाइव जी प्लस वगैरह लिखा हुआ आने लगेगा, ठीक है। कुछ करना नहीं है, बस इस ऐप में लॉगिन करते ही आपकी सिम ऑटो कन्वर्ट हो जाती है। अब आपको करना क्या है, यहाँ पर नीचे की तरफ स्लाइड करना है। जब स्लाइड करेंगे तो यहाँ पे शॉर्टकट के नाम से एक बिंदु बनी होगी और इसी के नीचे एक ऑप्शन शो हो जाएगा five G plus claim unlimited five G data, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। इसके आगे एक तीर बनी होगी, इस तीर पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे इस तीर पर आप क्लिक करते हैं तो आपके सामने कुछ ऐसा ऑप्शन शो हो जाएगा जैसा कि आप देख पा रहे हैं। मैं साफ साफ बताना चाहूँगा कि अनलिमिटेड फाइव जी डेटा का चार्ज बिल्कुल जीरो रुपये है, जैसा कि ये भी बता रहे हैं। लेकिन यहाँ पे कुछ स्पेसिफिकेशन इनके दिए गए हैं जिसे पढ़ना बहुत ज़रूरी है। आइए मैं पढ़ाता हूँ, बताता हूँ। जैसा कि लिखा गया है, this is introducing offer our customer to experience high speed five G data. दोस्तों यदि आप यह नहीं पाँचों मतलब पॉइंट पढ़ेंगे ना तो आप यहाँ पे फाइव जी नहीं एक्टिवेट कर पाएंगे, क्योंकि पाँचों पॉइंट पर भी ही निर्भर है पूरा फाइव जी एक्टिवेशन प्रोसेस। यह पहले पॉइंट में कह रहे हैं कि यह फाइव जी डेटा मैं अपने ग्राहकों को एक्सपीरियंस शेयर करने के लिए दे रहा हूँ कि देखिए फाइव जी कितना तेज चल रहा है, ठीक है। और एक कह रहे हैं हम फ्री में दे रहे हैं। नंबर दो, unlimited five G data is over over and above your plan limit. Unlimited five G data तभी काम करेगा जब आपका प्लान का, जैसे डेली ही मिलता है एक जी बी डेटा, डेढ़ जी बी डेटा, जब वो वाला खत्म हो जाएगा तभी ये कार्य करेगा। नंबर तीसरा पॉइंट है कि unlimited five G data can only be used in five G network area. कह रहे हैं फाइव जी का अनलिमिटेड फ्री वाला डेटा वहीं काम करेगा जहाँ पे फाइव जी नेटवर्क होगा, यानी आपके एरिया में फाइव जी नेटवर्क होना ज़रूरी है। यह कैसे पता चलेगा कि आपके एरिया में फाइव जी नेटवर्क है कि नहीं है, इसके लिए मैं अभी बता दूंगा, ठीक है।
नंबर चार, this offer is available for all prepaid customer on unlimited recharge starting from two three nine. जैसा कि मैंने बोला पहले ही कि दो सौ उनतालीस या फिर इससे ऊपर का रिचार्ज होना ज़रूरी है। आखिरी में लिखे हैं कि this offer is available for all postpaid customer, मतलब यह जो ऑफर है यह पोस्टपेड कस्टमर वालों को भी दिया जा रहा है। ठीक है, अब हमें क्या करना है, नीचे आना है और यहाँ पे क्लेम now लिखा होगा, मैं दिखाना चाहूँगा यहाँ से क्लेम now. ठीक है, देखिए यहाँ पे नीचे लिखा है क्लेम now. इस क्लेम now की बटन को आपको दबा देना है। मैं थोड़ा सा पेज को डाउन करना चाहूँगा, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे। ठीक है, यहाँ पे क्लेम now लिखा है ना, बस इस क्लेम now पे दबा देना है और आपकी सर्विस एक्टिवेट कर दी जाएगी। यही आखिरी प्रोसेस है, बस इस पर दबा देना है। मैं ऑलरेडी दबा चुका हूँ इस पर, मेरे में एक्टिवेशन हो गया है। आइए मैं आपको दिखाना चाहूँगा। ठीक है, मेरे में सारी सर्विसेज चल रही है तो इसलिए मैं आपको पहले ही शो कर दूँ। तो यहाँ से मैं नीचे आता हूँ और यहाँ पे देख सकते हैं फाइव जी अनलिमिटेड डेटा मेरे में एक्टिवेटेड है और मेरे में अच्छे से चल रही है। आप में भी चलेगी, इतना आप कर लेंगे, बस क्लेम वाली बटन पे दबा देंगे, एक्टिवेट हो जाएगी। और एक बात आपको बताना चाहूँगा कि बहुत सारे लोग परेशान हैं यह जानने के लिए कि आपके एरिया में फाइव जी नेटवर्क है कि नहीं है। तो इसके लिए आपको क्या करना है, आपको कॉल करना है airtel के कस्टमर केयर को यानी एक सौ अंठानवे पे, और उनसे बोलना है कि सर हम अपने एरिया में फाइव जी नेटवर्क है कि नहीं जानना चाह रहे हैं। तो जब आप उनसे पूछेंगे ना तो वह आपसे आ, मतलब आप अपना एरिया का पिन कोड बताइएगा, वो बता देंगे कि आपके एरिया में फाइव जी सर्विस है कि नहीं है। और airtel की तरफ से जो टर्म एंड कंडीशन लगाए गए हैं वह यह लगाए गए हैं कि आपके मोबाइल फ़ोन में जब फाइव जी सेवा एक्टिवेट हो जाए तो किसी को आपको हॉट स्पॉट चालू करके वाईफाई नहीं कनेक्ट कराना है किसी के फ़ोन में। यदि ऐसा करते हैं लोग डिटेक्ट कर लेंगे, यह सर्विस आपकी बंद कर देंगे। और आपको एक बात और बताना चाहूँगा, नए टर्म एंड कंडीशन के हिसाब से समझिएगा, मुख्य मुख्य बातें बता रहे हैं। पहले क्या होता था कि अनलिमिटेड यहाँ पे जो फाइव जी डेटा मिल रही है ना, यह हम लोगों को खूब खूब मिलता था, मतलब एक महीने में जितना मन करे यूज करे। लेकिन airtel में बाउंडेशन लगा दिया गया है, एक महीने में तीन सौ जी बी डेटा ही दिया जाएगा, तब भी तीन सौ जी बी डेटा काफ़ी है, यानी दस जी बी पर डे के हिसाब से हम यूज करें तब भी काफ़ी है, आसानी से यूज कर सकते हैं। और यहाँ पर एक बात बताना चाहूँगा जैसे दोस्तों ना कि आप देख सकते हैं मेरा यहाँ पे जो रिचार्ज प्लान है दो दिन में ख़त्म हो जाएगा। ठीक है, और यहाँ पे भी कह रहा है अनलिमिटेड डेटा भी दो दिन में ख़त्म हो जाएगा। तो आपको क्या करना है, जैसे कि आपका जब रिचार्ज एक्सपायर होगा, नया वाला रिचार्ज कराएंगे ना, तो आप सोचते हैं कि हमारे में फाइव जी क्यों नहीं चल रहा, मैंने नया वाला रिचार्ज करा लिया। तो जितने बार रिचार्ज कराना उतने बार आपको thanks app में आना है और बार बार आके क्लेम करना है। हर नए रिचार्ज पर आने के बाद क्लेम करना है, क्योंकि रिचार्ज के साथ यह सेवा मिलती है लेकिन बार बार इसे आके एक्टिवेट करना पड़ेगा हर एक रिचार्ज पे, तभी जाके एक्टिवेट होगा। बहुत सारे लोग इस तरीके से भी परेशान हैं कि मैंने तो रिचार्ज कर लिया बट हमारे में चल नहीं रहा, तो ऐसे एक्टिवेट करना है हर महीने में। तो मैं उम्मीद करूंगा आपको सारी सुविधा अच्छे से समझ में आई होगी। और मैं एक बार यहाँ पे दिखाना चाहूँगा, मेरे में फाइव जी नेटवर्क आ भी गया है, जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे। ठीक है, तो इस तरीके से आप में भी फाइव जी चलने लगेगा airtel का। और आपके साथ कोई भी दिक्कत आए ना, कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा, हम आपका हेल्प करने का पूरा पूरा प्रयास करेंगे। जो भी दिक्कत आए ना, कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा।
और दोस्तों आपको बताना चाहूँगा, एक ट्रिक आपको बताना चाहूँगा, यदि आपके एरिया में फाइव जी नेटवर्क हमेशा नहीं रहता है, मतलब कभी कभी आता है, तो आप ऐसे अपने मोबाइल फ़ोन के डेटा को चालू रहने दीजिएगा, ट्रिक समझिएगा। और इस फ्लाइट मोड है ना, एरोप्लेन मोड, इसको चालू कर दीजिएगा। चालू करने के बाद ना दो तीन सेकंड बाद फिर से बंद कर दीजिएगा, ऑटोमेटिक आप में फाइव जी नेटवर्क आ जाएगा और कुछ देर तक चलेगा, फिर कुछ देर बाद गायब हो जाएगा। फिर ऐसे ट्रिक लगाइएगा, तो ऐसे कर करके भी आप चला सकते हैं। मैंने ट्रिक बताया दोस्तों। और यदि आपके एरिया में फाइव जी नेटवर्क होगा तब तो अच्छे से चलेगा ही, तब तो बल्ले बल्ले है, कोई बात ही नहीं है। तो जानकारी बहुत बेहतर लगी होगी उम्मीद करते हैं। मिलते हैं फिर किसी और वीडियो में, तब तक के लिए आप लोग अपना अपना अच्छे से ख्याल रखिएगा। बाय बाय दोस्तों।